नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सपना शाह। सबसे पहले बात आज दिन भर की खास खबरों की। अवैध सामग्री की जब्ती के मामले में राजस्थान देश में पहले स्थान पर। 1 मार्च से अब तक पकड़ी 500 करोड़ रुपए से अधिक मूल्य की सामग्री। आचार संहिता लागू होने के बाद से रिकॉर्ड 400 करोड़ रुपए से अधिक मूल्य की जब्ती। कानून व्यवस्था को लेकर मुख्य सचिव की पुलिस विभाग के साथ बैठक। भारत निर्वाचन आयोग के साथ प्रस्तावित बैठक की तैयारियों की भी की समीक्षा। दूसरे चरण के मतदान के लिए अब तक चौवन प्रत्याशियों ने किए नवासी नामांकन पत्र दाखिल। प्रदेश में अलग अलग एजेंसियां चुनाव को प्रभावित करने के उद्देश्य से संदिग्ध वस्तुओं और धन के अवैध उपयोग पर कड़ी निगरानी रख रही है। इसी क्रम में प्रदेश भर में लगातार जब्ती की कार्रवाई की जा रही है और अवैध सामग्री की जब्ती के मामले में राजस्थान देश में पहले स्थान पर है। प्रदेश में मार्च महीने की शुरुआत से अब तक नशीली दवाओं, शराब, कीमती धातुओं, मुफ्त बांटी जाने वाली वस्तुओं और अवैध नकद राशि के रूप में लगभग 507 करोड़ रुपए 44 लाख रुपए कीमत की जब्तियां की गई हैं। वहीं आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद 16 मार्च से अब तक एजेंसियों द्वारा पकड़ी गई वस्तुओं की कीमत 400 करोड़ रुपए 44 लाख रुपए से ज्यादा है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी श्री प्रवीण गुप्ता ने बताया कि 1 मार्च से अब तक राजस्थान में 14 जिलों में 15-15 करोड़ रुपए से अधिक मूल्य की संदिग्ध वस्तुएं और नकदी जब्त की गई है। इनमें जोधपुर में सबसे ज्यादा उनतालीस करोड़ इकतीस लाख की जब्ती की गई है। वहीं पाली, जयपुर, उदयपुर, अलवर, नागौर, चूरू, झुंझुनू, भीलवाड़ा, दौसा, बाड़मेर, श्रीगंगानगर, चित्तौड़गढ़ और बीकानेर में भी जब्ती का आंकड़ा 15 करोड़ रुपए से ज्यादा का है। अवैध सामग्री की जब्ती के मामलों में राजस्थान देश में अव्वल है और कई बड़े-बड़े राज्यों के मुकाबले बेहतरीन प्रदर्शन कर रहा है। आदर्श आचार संहिता लागू होने के बाद महाराष्ट्र में 277 करोड़ रुपए, पंजाब में एक सौ इक्यावन करोड़, दिल्ली में 125 करोड़, पश्चिम बंगाल में पिचानवे करोड़, तमिलनाडु में 78 करोड़, तेलंगाना में 70 करोड़, कर्नाटक में 68 करोड़, गुजरात में 64 करोड़ और मध्य प्रदेश में 59 करोड़ रुपए मूल्य की जब्ती की गई है। मुख्य निर्वाचन अधिकारी श्री प्रवीण गुप्ता ने बताया कि प्रदेश में अलग-अलग एजेंसियों द्वारा 1 मार्च 2024 से अब तक 23 करोड़ बहत्तर लाख रुपए नकद, लगभग पिचानवे करोड़ इकसठ लाख रुपए मूल्य की ड्रग्स, लगभग 33 करोड़ 13 लाख रुपए कीमत की शराब और उनतालीस करोड़ 7 लाख रुपए मूल्य की सोना चांदी जैसी कीमती धातुओं की जब्ती की गई है। साथ ही 314 करोड़ 75 लाख रुपए कीमत की अन्य सामग्री और 1 करोड़ 16 लाख रुपए से अधिक कीमत की मुफ्त वितरण की वस्तुएं भी जब्त की गई हैं।
मुख्य सचिव श्री सुधांश पंत ने कहा कि चुनाव के समय मतदाता को मतदान के लिए स्वतंत्र और भयमुक्त वातावरण देना पुलिस विभाग की जिम्मेदारी है। उन्होंने कहा कि मतदाता बिना किसी दबाव, लालच और डर के सुविधापूर्वक मतदान करें। इसके लिए पुलिस विभाग विशेष सतर्कता के साथ अपने दायित्वों का निर्वहन करे। उन्होंने चुनावों को प्रभावित करने की मंशा रखने वाले और आमजन में भय के वातावरण का निर्माण करने वाले अपराधियों की पहचान कर उन पर सख्त कार्रवाई के भी निर्देश दिए। श्री पंत आज शासन सचिवालय में लोकसभा चुनाव के दौरान कानून व्यवस्था को लेकर पुलिस विभाग के साथ आयोजित समीक्षा बैठक को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने 3 मार्च को भारत निर्वाचन आयोग के साथ प्रस्तावित बैठक की तैयारियों की भी समीक्षा की। बैठक में पुलिस महानिदेशक श्री उत्कल रंजन साहू ने कहा कि शांतिपूर्ण तरीके से चुनावों को संपन्न कराने के लिए पुलिस द्वारा संवेदनशील इलाकों में प्रभावी कार्रवाई की जा रही है और पड़ोसी राज्यों के साथ समन्वय बनाकर सीमावर्ती क्षेत्रों में विशेष चौकसी रखी जा रही है। लोकसभा चुनाव के तहत दूसरे चरण के 13 लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों के लिए 28 मार्च को अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी। 31 मार्च और 1 अप्रैल को अवकाश के बाद आज 27 प्रत्याशियों ने 45 नामांकन पत्र प्रस्तुत किए और अब तक कुल चौवन प्रत्याशियों ने नवासी नामांकन पत्र दाखिल किए हैं। आपको बता दें कि दूसरे चरण में 13 लोकसभा क्षेत्रों टोंक सवाई माधोपुर, अजमेर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर, जालौर, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा और झालावाड़ बारां में 26 अप्रैल को मतदान होगा। 4 अप्रैल तक नामांकन किए जा सकेंगे। वहीं 5 अप्रैल को नामांकन पत्रों की जांच होगी और 8 अप्रैल तक नाम वापस लिए जा सकेंगे। वहीं सभी चरणों के लिए मतगणना 4 जून को होगी। आज के बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। नमस्कार।